केवल दो दिन में सरसों तेल में दो बूंद डालकर इस चीज़ को लगा लो, दस गुना तेज़ी से भी भयंकर लंबे घने बाल होंगे। खुद देखेंगे आपकी, आपके बालों की लंबाई इतनी बढ़ेगी कि इसे कटवाने पड़ेंगे। विश्वास ना हो तो खुद देख लें। इस सीक्रेट नुस्खा है, पूरे इंटरनेट पर कोई आपको कभी नहीं बताएगा, इसलिए आज आप ज़रूर जान लें। सबसे पहले आपको ले लेना है दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए चावल। ध्यान रखना है वाइट राइस का यूज़ करना है दोस्तों आपको नुस्खे को बनाने के लिए, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट और इनोसिटिल नामक जो तत्व होता है वो बालों को मज़बूत करने के साथ साथ बालों को तेज़ी से घना भी बनाता है। आपके बाल बहुत ज़्यादा रूखे हैं, बहुत ज़्यादा बेजान हैं, तो चावल का पानी का यूज़ आपको ज़रूर करना चाहिए दोस्तों। तरीका आपको हम आगे वीडियो बताएँगे, जिस तरह से बता रहे हैं उसी तरह से अगर आपने इस नुस्खे को यूज़ कर लिया तो विश्वास मानिए कुछ ही दिनों में आपको अपने बालों पर फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा। लेकिन बिल्कुल भी आपको कोई भी स्टेप मिस नहीं करना है, तो ध्यानपूर्वक देखिएगा और समझिएगा। केवल एक चम्मच चावल का आपको यूज करना है दोस्तों। एक चम्मच चावल आपको एक कटोरी में निकाल लेना है और उसमें आपको उसके बाद कम से कम एक गिलास पानी ऐड करना है। पानी ऐड करना बेहद ज़रूरी है क्योंकि जो इसमें न्यूट्रिएंट्स है उसका आपको यूज करना है और उसके लिए ज़रूरी है पानी। जी हाँ, जो न्यूट्रिएंट्स है। अब आपको इसे रख देना है भीगने के लिए। दो घंटे बाद, कम से कम दो घंटे भीगने के बाद आपको इस चावल के पानी में काफ़ी मटमैला कलर का पानी हो जाएगा, क्योंकि जो चावल के न्यूट्रिएंट्स है वो आसानी से पानी में आ चुके होंगे। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये भी है कि आप इसे उबाल सकती हैं और उसका ठंडा करके यूज कर सकती हैं। तीसरा तरीका ये है कि रात भर के लिए आप इसे भिगो कर रख सकती हैं। जब ये अच्छे से भीग जाएगा तो उसके बाद आपको इसे छान लेना है दोस्तों, चाय छन्नी लगाकर एक कटोरी में। चावल में स्टार्च होता है, अमीनो एसिड और कुछ विटामिन्स होते हैं जो आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, बालों को शाइनी बनाने के लिए, बालों को मजबूत और घना बनाने के लिए। अगर आपके बालों में डैंड्रफ की समस्या है तो ऐसे में भी चावल बहुत ही उपयोगी है दोस्तों। अपने बालों पर यूज करिएगा और तरीके से, जिस तरह से आपको हम बता रहे हैं। नेक्स्ट आपको दोस्तों लेना है इस नुस्खे को बनाने के लिए नींबू। जी हाँ, आपको नींबू का यूज तो अपने बालों पर ज़रूर करना चाहिए। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है या फिर हल्का फुल्का डैंड्रफ है तो आपको बिल्कुल यूज करना चाहिए। अगर डैंड्रफ नहीं है, बाल झड़ रहे हैं, रूखे हैं, बेजान हैं, तो भी आप नींबू का यूज कर सकती हैं, लेकिन तरीके से, एक नियमित मात्रा में ही नींबू का यूज करना चाहिए। जिस तरीके से हम आपको बता रहे हैं उसी तरीके से आप फॉलो करिए और नींबू का यूज उसी तरीके से करिएगा, ताकि बालों पर पर्याप्त पोषक तत्व मिले और बालों की Growth अच्छी हो सके। दोस्तों, बालों में कभी-कभी गर्मियों के मौसम में बाल रूखे हो जाते हैं, बेजान हो जाते हैं, तो ऐसे में यह आपके बालों के लिए बहुत ही कारगर होगा नींबू का रस। जी हाँ दोस्तों, नींबू का रस के लिए आप इसे डालने के लिए सबसे पहले आपको नींबू को कट कर लेना है। आधे नींबू को आपको ले लेना है और चम्मच लेना है दोस्तों। चम्मच से आपको इसकी माप लेनी है, कम से कम आधे से एक चम्मच नींबू के रस को निकाल लेना है और जो हमने चावल का पानी रेडी कर रखा था उसमें आपको इसे डाल लेना है और उसके बाद चम्मच से अच्छे से मिला देना है दोस्तों। जब आप चम्मच से अच्छे से मिला देंगे तो इसमें जो न्यूट्रिएंट्स है वो आसानी से आपस में मिल जाएँगे। जो इसमें सिट्रिक एसिड होता है नींबू में, उसका भी यूज आप आसानी से कर पाएंगे बालों के लिए। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए, इस नुस्खे को खास और करने के लिए, बालों पर तेज़ी से Growth लाने के लिए नेक्स्ट आपको लेना है दोस्तों सरसों का तेल। जी हाँ, सरसों का तेल बहुत ही ज़रूरी है बालों पर यूज करने के लिए और इस नुस्खे का खास इंग्रेडिएंट्स है सरसों का तेल। और ख़ास बात है, सरसों का तेल जब आप अपने बालों पर लगाएं, यूज करें तो ध्यान रखना है घर का सरसों का तेल हो, मार्केट वाले सरसों का तेल का यूज आपको नहीं करना है क्योंकि उसमें केमिकल्स होते हैं, या फिर आप ऑनलाइन किसी अच्छे सरसों के तेल का यूज कर सकते हैं। जो आप खाने में सरसों का तेल मार्केट से लेते हैं वो केमिकल युक्त होता है, इसलिए आप बालों पर लगाने के लिए अच्छे सरसों का तेल ही यूज करें। घर का सरसों का तेल भी आप यूज कर सकती हैं। दोस्तों, सरसों के तेल का आपको यूज उतना ही करना है जितना आपके बालों की लंबाई है। हम केवल इस नुस्खे में एक चम्मच सरसों के तेल को ले रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, एक चम्मच सरसों के तेल का यूज कर रहे हैं, लेकिन आप अपने बालों के अनुसार लीजिएगा क्योंकि कुछ लोगों के बालों की लेंथ भी ज़्यादा होती है तो उनके बालों में ऑयल भी ज़्यादा लगता है। तो अपने बालों के अनुसार आपको ऑयल ले लेना है और इस मिक्सचर में आपको मिला लेना है। मेहनत आपको कुछ नहीं करनी है, देख पाएंगे आप कुछ ही मिनट में ये नुस्खा बिल्कुल बनकर रेडी है। जब नुस्खा आपका रेडी हो जाए तो आप जान लेते हैं इसे लगाना कैसे है, यूज कैसे करना है अपने बालों पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं और अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिले तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, इस नुस्खे को आपको नहाने से पहले लगाना है। नहाने से कम से कम 10 से 15 मिनट पहले अपने बालों पर लगाना है। बालों को सबसे पहले अपने सादे पानी से गीला कर लीजिएगा और उसके बाद बालों पर अपने अच्छे से लगा लीजिए और स्कैल्प में 5 मिनट तक कम से कम मसाज करिए और उसके बाद अपने बालों को जो आप नॉर्मली अपने बालों पर जो भी आप शैम्पू यूज करती हो उस शैम्पू से आपको वॉश कर लेना है। ध्यान रखना है, सप्ताह में केवल 2 दिन आपको इस नुस्खे का यूज करना है। तो हफ्ते दो हफ्ते यूज करिए, ट्राई करिए, फिर कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके बालों पर कितना और कैसे फ़र्क पड़ा।